चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर। wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है। SSC MTS की जो तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो इस सीरीज को कंटिन्यू कर सकते हैं। इसमें भी मैं रेगुलर ही पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। जस्ट लाइक सुबह नौ जो पढ़ाया जाता है आपको, कोर्स पढ़ाया जा रहा है सुबह नौ बजे, तो वैसे आप अगर कोर्स पढ़ना चाहते हैं तो वो आप सुबह नौ बजे पढ़ सकते हैं। यहाँ पे रिवीजन है, रिवीजन भी अच्छे तरीके से कर लेते हैं थर्टी मिनट्स में, ठीक है। थोड़ा स्पीड में करेंगे सो डैट कि ज़्यादा क्वेश्चन हो पाए। ये मेरा टेलीग्राम है Aman sir wifistudy official, इसको ज्वाइन कर सकते हैं आप, कर सकते नहीं है करिए, ठीक है, करिए। क्यों? क्योंकि आपको जो अपडेट मिलेगा वो सिर्फ इसी में मिलेगा। Aman sir wifistudy official search करें, ग्रुप आएगा जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड होंगे, उसमें जुड़ जाना, कंटेंट आपके लिए अवेलेबल रहेगा, ठीक है। सो चैप्टर का पीडीएफ भी इसी में अवेलेबल रहेगा, हर चीज़ अवेलेबल है, ठीक है। यूटिलाइज करिए इसे। आज डाउट का फीचर यूज करिए और ये फिफ्टी परसेंट अच्छा डिस्काउंट है भाई मेरे हिसाब से, तो सेव कर सकते हो अमाउंट आप अपना, है ना। बैचेस में अगर देखा जाए तो आप आइकोनिक सब्सक्रिप्शन एसएससी गोल या रेलवे गोल में LIVEAMAN कोड से डिस्काउंट भी ले सकते हैं। चलिए सीधा क्वेश्चन में आएंगे। क्वेश्चन क्योंकि इंपॉर्टेंट है, डिस्कशन करते हैं। ब्लैक और व्हाइट सीरीज दोनों कंबाइन करता हूं मैं इस वाली क्लास में, क्योंकि रिवीजन करानी होती है। कुछ बहुत सारी चीजें हैं जो व्हाइट क्वेश्चंस, व्हाइट सीरीज के क्वेश्चन भी हमारे पास रह रहे हैं, ठीक है, जो कवर करने हैं। अब पहुंच जाएं एक बारी, दो मिनट दीजिए, थोड़ा सा ना स्लाइड ज़्यादा लगा रखी है मैंने इस वाली पीडीएफ में, पूरा कंटेंट एक साथ डाला हुआ है। और अपने अपने एग्जाम का नाम लिखना सो that कि सभी का एग्जाम का पता चले कौन कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। देखो अभी आप अपना अलग अलग तरीके से तैयारी कर रहे हो, कोई सीएचएसएल का सेकंड के लिए भी तैयारी करने लग रहा है कट ऑफ के हिसाब से, जो बच्चे को कट ऑफ लग रहा है। क्या बात है, बड़े क्वेश्चन आगे। चलिए यहां से, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का थोड़े मुश्किल क्वेश्चन है ये वाले, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, है ना। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, देखिए आसान पूछता तो यार ठीक है, अगर जैसे गौतम बुद्धा को कहाँ पे एनलाइटमेंट मिला, कौन से पेड़ के नीचे, तो बड़ा आसान हो जाता क्वेश्चन अगर कॉमन वर्ड यूज करता है। इन्होंने साइंटिफिक नेम यूज कर लिया ट्री का, इस वजह से ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा डेंजरस हो गया। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
ठीक है, चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि भैया इस क्वेश्चन का आंसर है फीकस रेलिगियोसा, इस क्वेश्चन का आंसर है। ठीक है, क्या है आंसर? फीकस रेलिगियोसा आंसर है। थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन पहला है, पीपल का पेड़ लिखता तो आसान होता है ना कि भैया पीपल के पेड़ के नीचे गौतम बुद्ध को, ठीक है, प्रभुत्व का ज्ञान हुआ था, लेकिन इतना आसान नहीं पूछेगा पीपल के पेड़ के नीचे। ठीक है, तो ऐसे पूछ ले तो ध्यान रखना। पहले ही क्वेश्चन बड़ा खतरनाक। दूसरा क्वेश्चन देखिए, बताइए एशियन के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए एशियन के हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो भाई देखो एशियन जो है, ठीक है, जकार्ता दे रखा, आप बताएं खुद आंसर क्या है। जैसे मैंने आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक का क्वेश्चन कराया था ना, एशियन डेवलपमेंट बैंक कहाँ पे, फिलीपींस मनीला में, वैसे सेम, ठीक है, आंसर है जकार्ता। ठीक है, जकार्ता इज इन इंडोनेशिया। ठीक है, अब ये इंडोनेशिया की कैपिटल भी नहीं है, ये भी ध्यान रखना। क्वेश्चन आपको मिलता है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, फ्रिक्शन को अगर हम रिड्यूस करना चाहते हैं तो क्या करें। आमतौर पे आपने देखा होगा कि सिलेंडर आप खींचते हो तो बड़ी जान लगती है, फिर आप दे धक्के दे धक्के लेटा लेटा के लेके जाते हो, ठीक है, रोल करके मतलब, है ना। तो आप स्लाइड को रोलिंग में कन्वर्ट कर दोगे तो क्या होगा, बताइए, स्लाइड को रोलिंग में कन्वर्ट कर दोगे तो क्या होगा, फ्रिक्शन कम होगा। ठीक है, सिंपल सा है, किसी भी चीज को स्लाइड करने की जगह रोल करने लग जाओ, वो फ्रिक्शन को कम करता है। ठीक है, कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस है। मैंने जो सिलेंडर का उदाहरण दिया उसको रगड़ के देख लो, खींच स्लाइड करके देख लो, रोल करके देख लो, मजा आ जाएगा रोल करने में। <laughs> ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी, ऑस्कर के अगर हिस्ट्री देखी जाए तो सिंगल सेलिब्रिटी जो इंडिया से विनर है वो कौन है, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। स्पेशल ऑस्कर जीते थे इंडियन सेलिब्रिटी, इनके नाम पे अब हमारे भारत में अवार्ड दिए जाते हैं, है ना। आपने सत्यजीत राय जी के बारे में सुना होगा, सत्यजीत राय अवार्ड बड़ा फेमस है, सत्यजीत राय अवार्ड। तो वही अगर आपने सवाल का सवाल सुना है तो आपको ये तो समझ आ ही रहा होगा कि सत्यजीत राय जी ने कुछ तो जीता होगा, तभी इनके नाम पे इतना अवार्ड है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा भाई, थोड़ा स्पीड में करना, क्लास ऐसी बिल्कुल भी नहीं है कि मैं एक क्वेश्चन को पकड़ के उस पर आप पंद्रह मिनट वेस्ट कर दूं, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन करा के क्लास एंड कर दूं। जल्दी जल्दी पढ़ो, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बहुत हैं रिवीजन के लिए और रिवीजन जरूरी है। ठीक है, बताइए इसमें से कौन सा हेट्रोसाइकल कंपाउंड है। हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड, देखो आपने अगर बेंजीन का एक स्ट्रक्चर देखा हो, जहां तक मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊं तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपने देखा होगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा, इसमें एग्जाम्पल हेट्रोसाइकल का दे रखा है, तो फ्यूरिन भी हो सकता है सी सिक्सटी, ठीक है, फ्यूरिन भी इसका उदाहरण हो सकता है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सही है, सी सिक्सटी का उदाहरण दे रखा है इन्होंने। सार्क की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? आसान है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन बेंजीन मत लगाना, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। सार्क की स्थापना कौन से वर्ष में हुई? इस क्वेश्चन का आंसर फ्यूरिन का मतलब सी सिक्सटी है, ठीक है। ऑप्शन में सी सिक्सटी नहीं दे रखा है इसलिए पंगा फंसा है, डायरेक्टली फ्यूरिन लिख दिया है, इस वजह से क्वेश्चन फंस रहा था, ठीक है। ध्यान रखना फ्यूरिन इसका आंसर इस वजह सी सिक्सटी है ये, ठीक है, एग्जैक्टली लिखा हुआ नहीं है, लेकिन 1985 इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर भारत में जो साक्षरता दर है वो कितनी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अरे भैया बेंजीन नहीं है, ठीक है, बहुत सारे उदाहरण हैं, बहुत सारे उदाहरण हैं, उसमें से एक उदाहरण था, ठीक है। चलिए तो आंसर लिटरेसी रेट जो है कितना है भारत में, अगर देखा जाए तो लिटरेसी रेट भारत में कितना है, तो आंसर इस क्वेश्चन का 65। कोई कहेगा सर नहीं 65 एग्जैक्ट आंसर नहीं है, बिल्कुल 2021 का जो हमारा लेटेस्ट सेंसस है वो 65 से भी ऊपर की बात करता है, ठीक है, बट नियर बाय चलना पड़ेगा इसमें, नियर बाय के हिसाब से यही सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखेंगे, एलिफेंट फॉल कहाँ पे है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, एलिफेंट फॉल कहाँ पे, where is Elephant Fall located. जो बच्चा रेगुलर पढ़ने आता है ना उसको पता है इस क्लास की इंपॉर्टेंस क्या है, सिर्फ एक शॉर्ट रिवीजन है, बट इसमें वैरायटी ऑफ क्वेश्चन सुबह और रात वाली क्लास से बिल्कुल अलग होते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ और चीजें करवा रहा हूँ जो एक्स एडवांटेज देंगे आपको, ठीक है। अब जैसे ये क्वेश्चन है, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, मेघालय इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, हाँ जी, आ, सांख्या संख्या जो फिलोसफी है ये किसके द्वारा दिया गया, बताइए कंसेप्ट संख्या फिलोसफी का किसके द्वारा दिया गया, संख्या फिलोसफी किसके द्वारा दी गई, ठीक है, मुश्किल है क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, संख्या फिलोसफी किसके द्वारा दी गई, आंसर क्या इस क्वेश्चन का, तो भाई संख्या फिलोसफी किसने दी, आंसर है कपिल मुनि, ठीक है, कपिल मुनि इस क्वेश्चन का आंसर है। अगस्त्य ऋषि, ये जितने भी हैं सभी बहुत प्रसिद्ध, ठीक है, ज्ञानी व्यक्ति रहे हैं अपने समय के। थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल भी है और ऊट पटांग भी है, पढ़ना पड़ेगा मैं खुद को भी। Are the gravity setting chambers use in industry for removal, question पूरा नहीं है ये, ठीक है, पूरा क्वेश्चन नहीं है, इसको हम अभी नहीं कर पाएंगे क्योंकि क्वेश्चन ही पूरा नहीं है, स्टेटमेंट पूरी नहीं है। अच्छा ये क्वेश्चन ना देखो पूरा स्टेटमेंट नहीं लिखा हुआ, लेकिन फिर भी ना मैं समझा सकता हूँ इस चीज को कि भाई कैसे क्वेश्चन का स्टेटमेंट रहा होगा कि जो ग्रेविटी सेटिंग चैम्बर्स होते हैं इंडस्ट्रीज में कौन सी गैस को रिमूव करने के लिए यूज किए जाते हैं, कुछ इस टाइप का क्वेश्चन है, कंप्लीट तरीके से नहीं दे रखा। आंसर इस क्वेश्चन का सस्पेंडेड एसपीएम जो होते हैं ना, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर्स जो होते हैं, ठीक है, उनको रिमूव करने के लिए ग्रेविटी सेटिंग चैम्बर्स जो है यूज किए जाते हैं। क्वेश्चन ऊटपटांग तरीके से दे रखा है, ठीक है। बताइए खजुरा, आ, कौन सा ऐसा स्क्रिप्चर, स्कल्पचर फेमस है जो कि लव सॉरी लव एंड आर्ट को डिस्क्राइब करता है? कमेंट करिए, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, खजुराहो ही बोलने लगा था मैं, ठीक है, तो आसान है क्वेश्चन कुछ ज्यादा ही, ठीक है। खजुराहो में, ठीक है, लव एंड आर्ट जो है दर्शा रखा है यूनिक तरीके से, यूनिक तरीका आप भी जानते हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। गुवाहाटी जो कोर्ट है ना, हाई कोर्ट, गुवाहाटी का जो हाई कोर्ट है उसका जुडिक्शन कौन कौन सी स्टेट में है? गुवाहाटी है तो भैया आसाम में तो होगा ही, आसाम के साथ साथ और दो स्टेट हैं जो नागालैंड है और अरुणाचल प्रदेश है, यानी कि तीनों स्टेट में जुडिक्शन है। Answer all of the above होना चाहिए इस हिसाब से, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन गलत नहीं था, पिछले वाला क्वेश्चन बिल्कुल सही था, वर्डिंग गलत थी, मतलब कह सकते हैं कि सेंटेंस एरर था और कुछ नहीं था, क्वेश्चन बिल्कुल सही था, ठीक है। चलिए बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। फ्रेडरिक सेंगर जो है इनको दो बार नोबेल पुरस्कार मिला, किस फील्ड में? एक ही फील्ड में दो बार मिला या फिर दो अलग अलग फील्ड में मिला? सोच समझ के आंसर बताना, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कमेंट करिएगा। भाई सुबह नौ बजे जरूर आया करो, ठीक है, और बढ़िया से पढ़ो, ठीक है, यूट्यूब की कहानियों में ना पढ़ो, उसका कुछ फायदा नहीं होगा। क्लासेस में आओ और बाकी यूट्यूब को टाटा बाय बाय कर दो, क्लासेस में आओ बस, ठीक है। जिसकी क्लास लेते हो, जो भी सब्जेक्ट लेते हो, जहां पे भी लेते हो, वो देखा, उसके बाद यूट्यूब कर दिया बंद, ठीक है। नहीं तो दो दो घंटे बर्बाद करोगे, कुछ फायदा नहीं होता। इसलिए मैं भी ड्यूरेशन कम रखता हूँ, मैं ज़्यादा कहता हूँ कि मेरी क्लास में आके जब क्वेश्चन नहीं कर पा रहे तो ये समझो कि आपको सेल्फ स्टडी की कितनी ज़रूरत है, कितना खुद से पढ़ने की ज़रूरत है, तो वो आप कंटेंट से आके पढ़ लो और बस फिर दोबारा यूट्यूब पे आओ तो बस टेस्ट देने के लिए आओ कि हाँ भाई इस सर का जीएस का टेस्ट देंगे, पता चल जाएगा आप कितना आता है। केमिस्ट्री में दोनों साल में इन्हें प्राइज मिला था। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, ट्रैफिकिंग फोर्स लेबर रोकने के लिए जो आर्टिकल है वो कौन सा? Obviously fundamental right, right against exploitation, कि भाई शोषण के खिलाफ जो अधिकार हमें दे रखा है, ठीक है। हाँ मैं फुल देखता हूँ नीरज, <laughs> ठीक है, मैं फुल देखता हूँ, लेकिन अपने पास समय है भाई, तुम्हारे पास नहीं है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया कौन से वर्ष में स्थापित किया गया था? दो ऑप्शन, चलो सारे अलग अलग ही हैं, ठीक है। साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया कौन से वर्ष में एस्टेब्लिश किया गया था? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आंसर 1946, देश आजाद होने से एक दिन पहले, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। रेडियो एक्टिव सब्सटेंस क्या नहीं है, बड़ा आसान है कि भैया रेडियो एक्टिव सब्सटेंस क्या एमिट नहीं करेंगे, अल्फा तो करना चाहिए ना। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या जो है इसमें से नहीं निकलता रेडियो एक्टिव सब्सटेंस में, अल्फा बीटा गामा निकलते हैं, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर न्यूट्रॉन है, alpha beta gamma radiations, electron, neutron नहीं निकलेगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? वर्ल्ड वॉर सेकंड में जर्मनी ने फ्रांस पे अटैक कौन से वर्ष में किया था? थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन, ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन याद रखें, ठीक है।
देखो एक डिसेंट स्कोर जैसे सीएचएसएल में बच्चों ने किया 19 20 21 का ये डिसेंट स्कोर था, ऐसा स्कोर किया उन्होंने, ठीक है। वैसे ही वैसे ही देखा जाए अभी एमटीएस में जो स्कोर रहेगा ना, जो एवरेज स्कोर रहेगा 25 में से 22, 21, 22, 23 ऐसा रहेगा, क्योंकि स्कोर उसमें ज़्यादा चाहिए। जीएस का ज़्यादा गेम है एमटीएस में, वैकेंसी अच्छी खासी है एमटीएस में ना, इस बारी मेहनत अच्छे से कर लो। आंसर है 1940 इस क्वेश्चन का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, दूध सागर फॉल बहुत प्यारा बहुत सुंदर है, इसके तो बहुत सारे आ, क्या बोलते हैं शॉर्ट वीडियोस इंस्टाग्राम पे भी देखने को मिलते हैं, बहुत प्यारा दिखता है ना। दूधसागर वाटरफॉल जो है ये गोवा और कर्नाटका के बीच में, गोवा और कर्नाटका के बीच में है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, जूनागढ़ जो रॉक इंस्क्रिप्शन है वो कौन से पर्सन, कौन से जो किंग के लिए ठीक है प्रसिद्ध हैं, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइए। हाँ बताएं आंसर क्या इस क्वेश्चन का। मोटिवेशन, करत करत अभ्यास के, कोशिश करते रहो, ठीक है, किसी दिन सफलता पाओगे। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर है रुद्रमन वन। इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई किस बंदे के ऊपर था, तो आंसर थोड़ा रुद्रमन दमन जो है वन इनके ऊपर था। ऐसे ही आपसे कहता है कि भाई जो आयरन पिलर है महरौली वाला वो किससे संबंधित है एंड ऑल, ठीक है। चलिए बताइए, सियाचिन ग्लेशियर का हाइट कितना है? ऑब्वियसली एक फैक्चुअल क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। सियाचिन ग्लेशियर का जो काराकोरम रेंज में जो हाइट है वो कितना है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई, पांच आठ पांच जीरो जीरो, मतलब तुमने माउंट एवरेस्ट भी छोटा कर दिया इसके सामने ये लगा के, समझ रहे हो। पांच चार जीरो जीरो मीटर इस क्वेश्चन का आंसर है। सियाचिन ग्लेशियर्स हैं, ठीक है, समझ रहे हो बात को कि ऐसे माउंट एवरेस्ट के पहाड़ हैं उसके पीछे से ये सियाचिन ग्लेशियर हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये तो डी तो मत लगाओ। एक और क्वेश्चन देखिएगा, film and TV institute of India कहाँ पे स्थापित किया गया, कहाँ पे लोकेटेड है, अभी जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर पुणे है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ओजोन लेयर से कौन सी रेज जो है रुकती है, अर्थ तक नहीं पहुंच पाती। बड़े सिंपल से क्वेश्चन है ये तो, ठीक है बेटा। आप में से कौन कौन सुबह नौ बजे पढ़ता है डेडिकेटेडली, कोर्स पढ़ रहा है, कोर्स वाले क्वेश्चन सारे कर रहा है, क्योंकि यहाँ तो चलो रिवीजन है तो कुछ रह जाता है या पीछे के छह महीने में कुछ पढ़ाया होगा तो उसके क्वेश्चन मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ तो वो आपके लिए बेनिफिशियल है। लेकिन सुबह नौ बजे जो पढ़ता है वो यस लिख दो, क्योंकि कोर्स इज वेरी इंपॉर्टेंट। सुबह नौ बजे पढ़ना जरूरी है।
ठीक है, आंसर इस क्वेश्चन का आसान है, यूवी रेस इस क्वेश्चन का आंसर। ओ हो, गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में कुछ कथन, दसवें गुरु थे, ठीक बात। खालसा पंथ की शुरुआत करी, ठीक बात, ठीक है। ऑथर थे, दसवें ग्रंथ जो है उसके ऑथर भी थे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिख धर्म के जो गुरु हैं उन पे क्वेश्चन आते हैं, गुरु गोविंद सिंह जी पे वैसे भी बहुत क्वेश्चन आते हैं। आंसर डायरेक्टली आ गया, बट ध्यान रखें क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा, भारत रत्न बनने से, राष्ट्रपति बनने से पहले इनको भारत रत्न सम्मान मिल गया था। अब बताइए कौन से ऐसे राष्ट्रपति रहे होंगे, ठीक है, बताइए, राष्ट्रपति बनने से पहले इनको भारत रत्न सम्मान मिल गया था। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अब जैसे इसमें से लिखा जाकिर हुसैन ऑप्शन में दे रखा है, चलिए तो आंसर इस क्वेश्चन में जाकिर हुसैन ही है। एस सर्वपल्ली राधाकृष्णन भी ऑप्शन में हो सकता है, ठीक है, जाकिर हुसैन जी भी हो सकता है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन भी हो सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, एटॉमिक स्ट्रक्चर का मॉडल किसने दिया था? जो लेटेस्ट मॉडल है वो किसके द्वारा दिया गया? बड़ा सरल सवाल है, इंपॉर्टेंट भी है। आंसर बताएं सारे के सारे, ट्राई योर बेस्ट। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा। बेटा जितने बच्चे प्रिंट करा के पढ़ रहे हैं सौ चैप्टर, इट्स नॉट डेट कि इट्स कंपलसरी कि आप प्रिंट करा के पढ़ें, आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं, फोन पे पीडीएफ होती है उससे भी पढ़ सकते हैं, और वो मेरे ख्याल से ज़्यादा बेटर है कि फ़ोन से कभी मन किया एक एक चैप्टर उठा के पढ़ लिया, ठीक है। बस ये है कि सबके अपने अलग तरीका होता है पढ़ने का, बस मैं आपको इसलिए भेजता हूँ आपको कि आपको पता चलता है कि आप ऐसा भी कर सकते हैं वैसा भी कर सकते हैं, depends on you. The ultimate thing is पढ़ना जरूरी है, कंटेंट पढ़ना जरूरी है, कंटेंट पढ़े बिना कैसे रिजल्ट आएंगे आपके। बोर एंड रदरफोर्ड इस क्वेश्चन का आंसर है। मैथ की इतनी मोटी मोटी किताबें पढ़ लेते हो यार, पता है कितने कितने क्वेश्चन सोल्व करते हो सिलेक्शन लेने के लिए। जीएस इतना सा भी सोल्व करोगे ना तब भी बहुत फायदा उठाओगे, ठीक है, ध्यान रखना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? गौतम बुद्ध के जो सारथी माने गए वो कौन माने गए, ठीक है, बुद्धिज्म के ट्रेडिशंस के अनुसार गौतम बुद्ध के जो सारथी माने गए, ठीक है, वो कौन माने गए? इस क्वेश्चन का आंसर है चना है इस क्वेश्चन का answer. Which of the following was the author of Economist, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए आंसर क्या है? रुको जरा, ठहरो बेटा मेरे, जरा, क्या नाम है आपका, मैं नाम लूंगा और उसके बाद आपको जवाब दूंगा क्योंकि जवाब देना बहुत ज़रूरी, मुझे पसंद नहीं है ऐसे कोई बोले। रुको जरा, जरा कुछ पढ़ने का सलाह देते रहें तो तुमको दिक्कत क्या है?
पढ़ लो भाई। और हम बोलेंगे, बार बार बोलेंगे, क्योंकि हमारा रिजल्ट आ रहा है भाई, उससे हम बच्चों का रिजल्ट देख पा रहे हैं सीएचएसएल में, ठीक है। जिस चीज से हमें रिजल्ट मिलता है ना, हम उस चीज को जरूर बोलेंगे, हर क्लास में बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे बताओ। आंसर इकोनॉमिक्स जो है, रिजल्ट ना मिल रहा हो तो बात अलग है, जब रिजल्ट मिल रहा है किस चीज से उसका बोलना जरूरी है, उससे बच्चों को फायदा हो रहा है भाई। आंसर चाणक्य है, अर्थशास्त्र लिखा हुआ है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, करंट कैरिंग कंडक्टर जो है किससे संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, करंट कैरिंग कंडक्टर। देखो अब जैसे ये क्वेश्चन है, अगर किसी चीज में करंट होगा तो भाई उसमें मैग्नेटिज्म होना चाहिए। अब कोई कहेगा सर ये भी मैग्नेटिज्म लिखा है और इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड दोनों लिखा है, क्या लगाना चाहोगे, दोनों में से क्या आंसर आओगे? ये डाउटफुल क्वेश्चन है, ध्यान रखना। करंट कैरिंग कंडक्टर का मतलब कि उसमें इलेक्ट्रिसिटी होगी और इलेक्ट्रिसिटी होगी तो उसमें मैग्नेटिज्म होगा, तो इस हिसाब से आंसर दोनों होगा। यहाँ पे बच्चे सी आंसर लगा देते हैं ये सोच के कि भैया इलेक्ट्रिसिटी है तो मैग्नेटिज्म आंसर होगा, बट ये सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इससे इलेक्ट्रिसिटी बनेगी और फिर उससे मैग्नेटिज्म साथ में होगा, इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर बी है। एक और क्वेश्चन देखिए, 2007 में किसी ने कितनी भी, वैसे सैटेलाइट लॉन्च जो है इसरो ने किया था, वन वेब का सैटेलाइट था वो। आज के समय में भी वन वेब की सारी सैटेलाइट इसरो ही लॉन्च करता है। ये 2017 का है, बट ध्यान रखना वन वेब की सैटेलाइट थी, इसरो ने लॉन्च करी थी। एक बहुत बड़ा टारगेट इसरो ने अचीव किया था उस समय में, 104 सैटेलाइट लॉन्च करके, ठीक है। ये तीनों के तीनों किसी समय में यूएसएसआर का हिस्सा हुए, फिर ये अलग हुए, तो फिर ये यूनाइटेड नेशन का हिस्सा कब बने, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, 1992 इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, Mahatma Gandhi in South Africa, इन्होंने न्यूज़पेपर के बारे में जो लिखा था वो कौन सी न्यूज़पेपर थी जो लिखा था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या। 2017 का है वो, लेकिन कंसेप्ट समझ रहे हो, वन मैप का क्वेश्चन है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इंडियन ओपियम इस क्वेश्चन का आंसर है, ओपिनियन सॉरी। एक और क्वेश्चन थी जो लिखा था न्यूज़पेपर, फोनिक्स समाज था उधर लिखा था इन्होंने। गैल्वनाइजेशन में रस्टिंग को रोकने के लिए कौन सा लेयर लगाया जाता है, किस मेटल का लेयर लगाया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। जिंक इस क्वेश्चन का आंसर है। जर्मनी जर्मनी ने जो ना सीज फायर ट्रीटी साइन कर दी जिससे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट खत्म हुआ था, जर्मनी को बहुत नुकसान हुआ था उससे। तो जो सीज फायर सिटी जो ट्रीटी जो साइन की गई थी वो कौन से वर्ष में की गई थी, इस क्वेश्चन का आंसर दे। थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ट्राई योर बेस्ट. आंसर क्या इस क्वेश्चन का आंसर है 11 नवंबर 1918, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, नोबल प्राइज जो है लिटरेचर का 1913 में किसको मिला, ठीक है, है ना।
चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अंगूर खाने को ना मिले तो अंगूर खट्टे ही लगते हैं भाई, जीवन की सच्चाई है, जल्दी मान जाओ। रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं एशिया का सबसे पहला नोबेल प्राइज, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये जो है किसकी स्टडी है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, कमेंट करिए जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये ये आसान क्वेश्चन नहीं है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट ट्राई योर बेस्ट, है ना। आ, ये किसकी स्टडी है, इसको ना मैंने पता रिवर्स तरीके से क्वेश्चन में पूछा है सात बजे कि भाई ये स्टेटमेंट मैंने लिखी है, उधर कहा था स्टडी का क्वेश्चन पूछा हुआ मैंने आपसे, ठीक है। अब वही क्वेश्चन घुमा के दोबारा पूछा, आप फंस गया क्वेश्चन। आंसर क्या है कि ये ह्यूमन बीइंग का जो जेनेटिक कंपोनेंट जो हम चेंज करते हैं उसकी स्टडी को कहा जाता है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, pasteurisation is the process of milk, जिसमें तीन है, ग्लोबल, एक तो होता है ग्लोब्यूल्स जो है वो कम करते हैं, दूसरा फैट क्वांटिटी कम करते हैं, तीसरा पेस्चराइजेशन। अगर पेस्चराइज करते हैं ना मिल्क को, वो कितने डिग्री सेल्सियस पे कितने मिनट के लिए किया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है कि भैया 63 डिग्री सेल्सियस पे तीस मिनट के लिए किया, कितना भी क्वांटिटी हो 63 डिग्री सेल्सियस 30 मिनट के लिए होगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भारत का सबसे पहला क्रिकेट क्लब कौन सा था, कौन से वर्ष में, कहां पे स्थापित हुआ, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। वैकेंसी बहुत आ रही है, अभी आरपीएफ का भी कुछ अपडेट आया था, आरपीएफ का भी कुछ अपडेट आया था। मैं दोबारा बोल रहा हूं, इलेक्शन ईयर है, वैकेंसी एसएससी के साथ साथ रेलवे में भी बहुत आएंगी, पढ़ते रहो, सिलेक्शन हो जाएगा इस साल बढ़िया, किसी ना किसी जगह पे इस साल सिलेक्शन पक्का है। नेक्स्ट ईयर कम कब होगी वैकेंसी मैं आपको बता रहा हूँ, नेक्स्ट ईयर के भरोसे मत रहना कि मैं अभी इस साल जितने फॉर्म भर सको भाई उतने भरना, जो जो एग्जाम आए। नेक्स्ट ईयर वैकेंसी बहुत कम होंगी, मैं आपको अभी बता सकता हूं कि नेक्स्ट ईयर आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत कम होने हैं, इस साल बहुत ज़्यादा होने हैं। जो वैकेंसी आए भर देना। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? ये हो गया क्वेश्चन कौन सा, अभी आ, कलकत्ता, हाँ कलकत्ता उसी से बीसीसीआई का ओरिजिन है इंडिया के, तो बीसीसीआई का ओरिजिन है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। Can the president of India be remove from the office? कौन हटा सकता है राष्ट्रपति को, कौन हटा सकता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो भाई प्रेसिडेंट को कोई भी हटा सकता है पार्लियामेंट में, लोकसभा भी राज्यसभा भी इनिशिएट कर सकता है प्रोसेस को, ठीक है। रिमूवल प्रोसेस को कोई भी इनिशिएट कर सकता है, यानी कि बेसिकली पार्लियामेंट करेगा, ठीक है। बताइए सिल्क जो प्रोड्यूस होता है वो सिल्क वो सिल्क जो प्रोड्यूस होता है <coughs> वो सिल्क वॉर्म के एग से, प्यूपा से, लार्वा से, किससे प्रोड्यूस होता है? मुश्किल क्वेश्चन है थोड़ा। आंसर क्या इस क्वेश्चन?
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये किससे प्रोड्यूस होता है? तो दोस्तों ये इस क्वेश्चन का आंसर है कि सिल्क वॉर्म के लार्वा से प्रोड्यूस होता है, ठीक है, लार्वा से प्रोड्यूस होता है। एक और क्वेश्चन देखिए सर, जैसे ये क्वेश्चन है इमरजेंसी डिक्लेरेशन कौन से आने को कहेगा सर तीनों तो दे रखे हैं, 350 भी दे, 352 भी दे रखा है, 356 भी दे रखा है, 360 नहीं दे रखा बस। तो इन दोनों में से क्या लगाओगे? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आर्टिकल 352 लगाना पड़ेगा इसमें ना, आंसर वही लगेगा, उसके बाद दू-, दूसरा नहीं लग सकता है। कोई कहेगा सर ये लगा दो ना, ये नहीं लग सकता, प्रायोरिटी नेशनल इमरजेंसी की रहेगी, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बाकी तो अमेंडमेंट का है ना, यूटीज के बारे में, स्टेट के बारे में कौन से शेड्यूल में लिखा हुआ है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइए। ट्राई योर बेस्ट। मेरा Telegram Aman sir wifistudy official search करके ज्वाइन कर लेना, क्योंकि उससे आपको फायदा रहेगा। बहुत बच्चों को फायदा हो रहा है, आपको भी जरूर फायदा होगा, ठीक है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, first schedule. Obviously first schedule में भारत की बात तो पहले ही करेंगे। आप कौन से ऐसा केमिकल है जो कि बोन कैंसर कर सकता है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये। वैसे मुझे ना टेस्ट सीरीज में ये भी क्वेश्चन डालने चाहिए, मैं डालूंगा। व्हाइट एक बार ब्लैक सीरीज खत्म हो जाए, व्हाइट सीरीज के भी 5-6 दिन क्लासेस लगाऊंगा, सुबह नौ शाम को साथ। ये भी बहुत प्यारे क्वेश्चन है जो मैं अभी टेस्ट में नहीं करा रहा, सुबह वो मैं कराऊंगा। <coughs> स्ट्रोंजियम 90 इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, चलिए ये वाला क्वेश्चन बताइएगा, इसमें से कौन सा जो व्यक्ति है, ठीक है, वो किसी भी हाउस के मेंबर नहीं है। अच्छा ये क्वेश्चन अलग है, सोच समझ रहे हैं, वाइस प्रेसिडेंट वाला क्वेश्चन नहीं है। बताइए answer is the following is not the member of any two house of the parliament country, या पार्लियामेंट कह सकते हैं सीधा सीधा, किसी भी हाउस का मेंबर नहीं है। सोच समझ के बताओ आंसर क्या इस क्वेश्चन। चलो भाई देखो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, प्रेसिडेंट है, president is the part of the parliament, but Lok Sabha और राज्यसभा का पार्ट नहीं है, वो पार्लियामेंट का पार्ट है, ठीक है, ध्यान रखना। बाकी जितने मिनिस्टर होते हैं वो लोकसभा या राज्यसभा किसी के तो मिनिस्टर होंगे भैया, तभी तो पार्ट है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, जो वाटर ड्रॉप्स होती हैं, ठीक है, वो स्पेरिकल शेप बनाती है किस वजह से, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखा एक बच्चे ने कुछ बोला, हमने रिप्लाई दे दिया, हम रिप्लाई ना दें तो बहुत अच्छे हैं, और दे दे तो बस बच्चे गायब, वो वाला बच्चा भी गायब कि बस सर ने रिप्लाई कैसे दे दिया। भाई देखो यार, जब बोलने की क्षमता रखते हो ना तो सुनने की क्षमता रखा करो, ठीक है। सारे टीचर आजकल चुप रहते हैं, लेकिन मैं जवाब दे देता हूँ, बुरा मत माने करो बात का। जब बोलना अच्छा लगता है तो सुनना भी अच्छा लगना चाहिए। आंसर इस क्वेश्चन का सरफेस टेंशन है। एक और क्वेश्चन देखिए, पंचायती राज कहाँ पे स्टार्ट हुआ था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा।
आसान है। राजस्थान के नागौर में इंदिरा गांधी जी के समय में सबसे पहली बार पंचायती राज स्टार्ट हुआ था, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। गुजरात की पार्लियामेंट्री सीट्स क्या है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए जल्दी से बताइएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, गुजरात की पार्लियामेंट्री सीट कितनी है, 26 है। फैक्ट है, याद तो करना ही पड़ेगा भैया ये सब, तो थोड़ा बहुत तो याद करो ये सब ना, ठीक है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, हमारे भारत का डीएनए फिंगरप्रिंटिंग सेंटर कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ऑलमोस्ट क्वेश्चन डन है, आधे घंटे का रिवीजन होता है, ये साफ साफ बोल रहा हूं, ये क्लास सिर्फ रिवीजन है, इसके बाद आप खुद से दो घंटे पढ़ सकते हो, तब इस क्लास का फायदा है, ठीक है। मैं इस क्लास को इसलिए चलाता हूं कि इससे आप एक बार ही किताब के पास दोबारा पहुंचे हो, पढ़ने के पास दोबारा पहुंचे हो, तो आप दो घंटे एटलीस्ट पढ़ लो। gk नहीं पढ़ोगे तो मैथ पढ़ोगे, मैथ नहीं तो रीजनिंग, कुछ पढ़ोगे, ठीक है, है ना। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, हैदराबाद इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, हैदराबाद इस क्वेश्चन का आंसर है। एक बिल लो कब बनता है, बताइए, एक बिल लो कब बनता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। दो बिल लो कब बनेगा, जब राष्ट्रपति उस पर फाइनल साइन करेंगे, राष्ट्रपति उस पर फाइनल साइन करते हैं तभी एक बिल लो बनता है। तो ये यहाँ पे आज के क्वेश्चन हुए, थर्टी मिनट में जो हमने रिवाइज किया है, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं, ये फोर शॉर्ट क्वेश्चन है ये सारे के सारे। मेरे टेलीग्राम है Aman sir wifistudy official, ध्यान रखना, पूरा सर्च करना, जब सर्च करोगे Aman sir wifistudy official, मुझसे जुड़ जाओगे तो सुबह नौ बजे कोर्स अवेलेबल रहेगा, फ्री कोर्स है क्योंकि यूट्यूब पे क्लासेस है सारी मेरी, ठीक है, जो क्लासेस मेरी अवेलेबल है सारी यूट्यूब पे अवेलेबल है। तो आप एक बार Telegram Aman sir wifistudy official join कर लो, ठीक है। ग्रुप आएगा ऊपर ही, सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड होंगे उसमें जुड़ना। सौ चैप्टर का पीडीएफ आपके लिए काम का होगा क्योंकि पूरा सिलेबस इसी में ही है। जो बच्चा एक साल में तैयारी करता है ना, वो बच्चा बीस दिन में भी कर सकता है, जीएस की अगर बात करें, बशर्ते वो सेल्फ स्टडी करना जानता हो। वो अगर सेल्फ स्टडी नहीं जानता ना, उसको जीएस एक साल की ही लगेगी, और जो सेल्फ स्टडी करना जानता है ना, वो बीस दिन में भी कर सकता है इस पीडीएफ से। पूरा पढ़ जाओ, तीन हजार क्वेश्चन है, पूरे पढ़ जाओ, फिर दोबारा रिवाइज इसी को करो, जीएस कवर होगी। Telegram Aman sir wifistudy official पे अवेलेबल है। अपना बोला कुछ नहीं, आप टेलीग्राम पे जाके खुद ऊपर तक रिव्यूज देखें, इस चीज को जाने कि बच्चा अगर परफॉर्म कर रहा है तो क्या पढ़ के परफॉर्म कर रहा है, और वही बच्चा रिव्यू देता है जिसने मेहनत अच्छी करी होती है। अब ऐसा नहीं कि एक महीने वाले पढ़ के अब सिलेक्शन ले लेते हैं, उन्होंने भी अच्छा फेलियर देखा होगा, लेकिन अब उनका परफॉर्मेंस अच्छा हुआ है क्योंकि उन्होंने चीज़ों को समय पर पढ़ना स्टार्ट किया है। आप सौ चैप्टर समय पर पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो, आज से पढ़ रहे हो तो ठीक है, तो पढ़ना स्टार्ट कर दो। Telegram Aman sir wifistudy पे जुड़ जाए, ठीक है, है ना। सुबह मैं ये कराऊंगा, मैं वैसे भी जो करा रहा हूँ ना वो भी काम के हैं।
ये कराऊंगा, थोड़ा सा वाइट सीरीज के क्वेश्चन बनने दो, बनने में समय लग रहा है, एक साथ बनते हैं बल्क में, वो सारे दे देता हूँ मैं आपको, ठीक है। सौ चैप्टर वैसे भी सारे हैं। सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.